साल 1947 में भारत की आजादी के समय प्रधान मंत्री पद के दो दावेदार थे पंडित जवारलाल नहरू और मुहम्मद अली जिन्ना दोनों को आजाद भारत का पहला प्रधान मंत्री बनना था लेकिन पीम की रेस में पंडित नहरू जिन्ना से बहुत आगे थे इस बात का अंदाजा जिन्ना को भी था इसलिए उन्होंने भारत का बटवारा कराकर अलग पाकिस्तान बना लिया और वहां के प्रधान मंत्री बन गए यहां गांधी के आशिरवात से नहरू भारत के पहले प्रधान मंत्री बने लेकिन देश को क्या पता था कि नहरू प्र नहरू की पहली गलती कश्मीर युद्ध में संघर्ष विराम आजाद भारत में पंडित नहरू की पहली गलती थी पाकिस्तान के साथ पहले युद्ध के दौरान जम्मु कश्मीर को संयुक्त राष्टर के मंज पर ले जाना और आज आप जिस पीयोके का नाम सुनते हैं उसके पीछे का कारण कहीं नहरू है पीयोके का मतलब है पाकिस्तान occupied कश्मीर और ये कहानी सुरू होती है 24 अक्टूबर 1947 को जब जिन्ना के पाकिस्तान ने जम्मु कश्मीर पर हमला कर दिया था उस समय जम्मु कश्मीर 173 राज्य था जिसके राजा थे हरी सेंग जम्मु कश्मीर पर पाकिस्तान के कबजे के डर से महराजा हरी सिंग ने अपने राज्य का भारत में विलय करने का फैसला लिया जिसके बाद भारती सेना जम्मू कश्मीर में पाकिस्तानी फौज को ख़देरने लगी, दो तिहाई हिस्सा पाकिस्तानी कबजे से मुक्त हो चुका था, सिर्फ एक तिहाई भाग बचा था जब ही भारत के प्रधानमंत्री जवाहलान नहरु ने अपनी तरफ से संघर्ष विराम का एलान कर दिया, या एलान तब किया गया जब भारत पूरे जम्मू कश्मीर को पाकिस्तान के कबजे से छुडाने के बेहत करीब था लेकिन संघर्ष विराम की घोशना होते ही जो जहां था वही रुप गया, कश्मीर के उपर एक लाइन खिच गई, जिसे लाइन ऑफ कंट्रोल यानि एलोसी का नाम दिया गया अगर नहरु ने उस दिन संघर्ष विराम की घोशना ना की होती, तो कश्मीर के एक हिस्से पर पाकिस्तान का कबजा नहीं हुआ होता और नहीं भारत को सीमापार से आतनकवाद और घुस्पैट का सामना करना पड़ता नहरू की दूसरी गलती संयुक्त राष्ट में कस्मीर का मुद्दा ले जाना पंडित नहरू ने हिंदुस्तान की आजादी के 150 दिनों के अंदर दो ऐसे फैसले लिए जिसका खामियाजा कस्मीर और पूरा भारत अब तक भुगत रहा है पहला फैसला संगर स्विराम का, दूसरा फैसला कस्मीर में युनाइटेड नेशन्स के निगरानी में जन्मत संगरह कराने का दो नमबर 1947 को All India रेडियो पर नहरू ने कश्मीर में संयुक्त राष्ट की देखरेक में जन्मत संगरह कराने की घोशना की जन्मत संग्रह का मतलब ये था कि जम्मु कश्मीर की जन्ता से राय ली जाती कि वो भारत में रहना चाते हैं या पाकिस्तान के साथ जाना चाते हैं जन्मत संग्रह के परिणाम पर संयुक्त राष्ट अपना फैसला सुनाता कहा जाता है कि आजाग भारत के पहले गवनर जनरल लॉर्ड माउन्बेटन जिनुने भारत का बटवारा कराया उन्होंने ही नहरू को कश्मीर को संयुक्तराश्ट ले जाने और संगर श्विराम करने की सलाह दी थी और जब नहरू ने ये फैसला लिया था तो ततकालिन ग्री मंत्री सरदार वल्लब भाई पटेल से उन्होंने पूछा तक नहीं था सोचिए नहरू ने उस अंग्रेज पर भरोसा किया जिसने भारत के दो नहीं 565 टुकड़े करने की साजिस अची थी क्योंकि उस समय 565 रियास्ते थी जिने ये अधिकार दिया गया था कि वो चाहें तो भारत और पाकिस्तान में से किसी एक को चुने या अपना अलग राज्य चलाएं लेकिन उस सरदार पटेल से पूछने की जहमत नहीं उठाई गई जिनोंने 565 रियास्तों को भारत में मिला कर अंग्रेजों की साजिस को नाकाम कर दिया था पंडित नहरू की तीसरी गलती थी जम्मू कश्मीर को अनुचे 370 का विशेश अधिकार देना जो देश की एक जुटता को प्रभावित करने वाला साबित हुआ जिसकी वजह से एक देश में दो जंडे और दो विधान बन गये जिसकी वजह से अलगाववात पैदा हुआ साल 1948 की बात है भारत अपना समिधान लिखने में जुटा था जम्मू कश्मीर के सबसे बड़े लीडर और पंडित नहरू के जीगरी दोस सेख अब्दुल्ला चाहते थे कि समिधान में ऐसी विवस्था बने जिससे जम्मू कश्मीर को विशेश अधिकार मिल सके इसके लिए शेख अब्दुल्ला खुद समिधान सभा की टीम में जगह बनाना चाहते थे और नहरू ने उनकी ये चाहत पूरी कर दी शेख अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर को विशेश दर्जा देने की मांग पर अडगए उन्होंने कहा अनुच्छे 370 दीजे अलग जंडा और अलग विधान दीजे नहरू की देश भक्ती पर दोस्ती भारी पढ़ने लगी थी लेकिन बाबा भीमरा आमबेटकर और सरदार वल्लब भाई पटेल ने शेख अब्दुल्ला की मांग का विरोध किया उन्होंने कहा कि जब भारत एक है और जम्मू कश्मीर भारत का अभिन अंग है तो फिर अलग जंडा और अलग कानून की क्या जरूरत है लेकिन नहरू ने पीम वाला वीटो लगा कर शेख अब्दुल्ला की 370 वाली उम्मीद पूरी कर दी और कुछ सालों बाद अनुचे 370 में धारा 35 ए भी जोड़ दी गई इस प्रावधान में एक विवादित बात ये थी कि अगर जम्मू कश्मीर की लड़की किसी पाकिस्तानी नागरिक से शादी करती तो उस पाकिस्तानी व्यक्ती को भी भारत की नागरिकता मिल जाती लेकिन जम्मू कश्मीर की कोई लड़की अगर भारत की किसी दूसरे राज्य के लड़के से शादी करती तो कश्मीर में उस लड़की के सारे अधिकार छीन लिये जाते रक्षा, विदेश, वित्ये और संचार के मामलों के अलाबा भारत का कोई भी कानून जम्मु कश्मीर पर लागू नहीं हो सकता था इसका परिणाम ये हुआ कि जम्मु कश्मीर में अलगावाद और आतंगवाद बढ़ता चला गया हिंदू आबादी कम होती गई, धर्ती का स्वर्ग होकर भी कश्मीर लगातार पिछड़ता चला गया लेकिन किसे पता था कि 20-वी सदी की गलती 21-वी सदी में सुधारी जाएगी पांच अगस 2019 को प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की सरकार ने जम्मु कश्मीर से अनुच 6-370 को हटा दिया नहरू की चौथी गलती, UNSC की स्थाई सदस्यता चीन को दी बात साल 1973 की है, अमेरिका ने भारत को स्थाई सदस्य बनने का उफर दिया था UNSC में 5 स्थाई सदस्य होते, 4 देश थे अमेरिका, रूस, ब्रिटेन और फ्रांस पांच में देश के तौर पर अमेरिका चाहता था कि भारत रहे लेकिन ततकालीन प्रधान मंत्री जवाहलाल नहरू ने अमेरिका के प्रस्ताव को खारिज कर दिया और उसे मुफ्त में सलाह दे दी कि ये जगह चीन को दी जाए इस बात का जिक्र कॉंग्रेस के सांसद और पूर्व केंदरी मंत्री शशी थरूर ने अपनी किताब पंडित नहरू का मानना था कि चीन भारत से बड़ा देश है और संयुक्त राष्ट्र के इस्थाई सदस्यों में उसका होना भारत से ज्यादा जरूरी है नहरू ने उस दोरान दुनिया के कई देशों को चीन का समर्धन करने के लिए मनाया और इस तरह चीन अमेरिका, ब्रिटेन, ड्रूस और फ्रांस के साथ संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशत का स्थाई सदस्यों से बना नहरू की पांचवी गलती चीन पर भरोसे का अंजाम 1962 का युद्ध भारत ने आजादी के बाद से अब तक कुल पांच युद्ध लड़े हैं चार जीते और जिस एक युद्ध में हार मिली वो चीन से हुआ 1962 का युद्ध है उस वक्त भी भारत के प्रधान मंत्री जवाह पर आये थे माना जाता है कि 1954 के पंच शील समझोते के बाद ही हिंदी चीनी भाई-भाई का नारा दिया गया इस समझोते में दोनों देशों को पांच बाते माननी थी उनमें से एक बात ये थी कि भारत और चीन एक दूसरे की अखंडता का सम्मान करेंगे यानि कि एक दू 1961 में चीन ने भारत की अक्साई चिन में सड़क बना लिया जब ये बात नहरू को बताई गई तो उन्होंने अपने लोगों पर ही भरोसा नहीं किया साल 1961 में दिसंबर के पहले हफ़ते की बात है संसद में चीन पर चर्चा चल रही थी एक सांसद ने पूछा कि नहरू जी आप जवाब दे कि क्या सच में चीन ने अक्साई चिन पर कबजा कर लिया है क्या आपको पता है अक्साई चिन हमारे लिए कितना एहम है संसद में इस चर्चा के 10 महीने बाद 1962 में चीन ने भारत पर हमला कर दिया तब जाकर नहरू को अपनी गलती का अंदाजा हुआ उस योद्ध में भारत की शर्बनाख हार हुई थी हमारा अक्साई चिन इलाका चीन के कबजे में था हमारी 38,000 वर्ग किलोमीटर जमीन पर चीन का अवैद कबजा हो चुका था बाद में चीन ने पाकिस्तान अधिकरित कस्मीर की 5000 वर्ग किलोमीटर जमीन भी पाकिस्तान से ले ली ये सारी जमीने भारत की हैं लेकिन आज भी इन पर चीन का अवैद कबजा है साल 2020 में भी उसने गलवान में भारत की जमीन कबजाने की कोशिश की थी लेकिन 1962 की गलतियों से सबक लेकर भारत ने चीन के कबजा प्लैन को नाकाम कर दिया अगर पंडित नहरू से वो पांच गलतिया नहीं होती तो आज भारत चीन से कहीं ज्यादा ताकतवर होता अमेरिका रूस और चीन की तरह भारत के पास भी वीटो पावर होता पूरा कश्मीर हमारा होता दड्राफ्ट का ये एपिसोड आपको कैसा लगा हमें जरूर बताईए कॉमेंट करके आप अपनी राय शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों को भी वीडियो दिखाईए और शेयर कीजिए अपना खयाल रखिए